कैसे आप सोलह परसेंटेज तक के फिक्स्ड रिटर्न्स जनरेट कर सकते हो invoice discounting से, जानेंगे इस वीडियो में। invoice discounting क्या होता है, इसमें आपको इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, इसके एडवांटेजेस और रिस्क क्या है, ये सारी चीज़ें हम आज डिटेल में डिस्कस करेंगे। मैं पर्सनली invoice discounting डील्स में इन्वेस्ट करने के लिए तीन ऐप्स का यूज़ करता हूँ, tradecred, altgraaf और tap invest, और इन तीनों का शॉर्ट डेमो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सो, काफ़ी डिटेल वीडियो होने वाला है, बिना स्किप किए देखना ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो जाए। शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि ये कोई भी स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है और आप में से जो भी लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं, इसके बाद जाकर मेरे चैनल के बाकी वीडियो ज़रूर चेकआउट करना। मैं हर हफ्ते पर्सनल फाइनेंस एंड इन्वेस्टिंग के बारे में ऐसे ही वैल्यूएबल वीडियोज़ लाते रहता हूँ। तो हर हफ्ते कुछ नया सीखना चाहते हो तो आज ही मेरी फैमिली का हिस्सा बन जाओ। अभी सब्सक्राइब कर दो and post notification bell on करना मत भूलना ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपडेट आपसे मिस ना हो। First let's discuss what is invoice discounting. मान लो कि अमेजॉन को हज़ार नए डिलीवरी ट्रक्स चाहिए अपने ऑपरेशंस के लिए, तो अब वो मैन्युफैक्चरर के पास जाएगा और बोलेगा कि भैया मुझे ये हज़ार ट्रक्स डिलीवर कर दो जितना जल्दी पॉसिबल हो सके, और ये बताओ कि ये ट्रक्स आप कितने वक्त में डिलीवर करोगे। मैन्युफैक्चरर बोलता है कि सर तीन महीने तो लग जाएंगे, मैं ये सारे ट्रक्स आपको तीन महीने में डिलीवर करवा दूंगा। तो यहाँ पर अमेजॉन कंडीशन रखता है कि जब आप ये सारे हज़ार ट्रक्स डिलीवर करोगे उसके बाद ही मैं आपको पैसा दूंगा, लेकिन तब तक अमेजॉन ऑर्डर कंफर्मेशन ज़रूर दे देता है कि हाँ आपको हज़ार ट्रक्स बनाने हैं, लेकिन पैसा मैं अभी नहीं दूंगा, ये आपको मिलेगा तीन महीने बाद। तो मैन्युफैक्चरर को तो खुशी होगी कि इतना बड़ा ऑर्डर मिला है, लेकिन मैन्युफैक्चरर को भी तो इनिशियल कैपिटल चाहिए होगा वो हज़ार ट्रक्स बनाने के लिए, क्योंकि वो हज़ार ट्रक्स बेचने के बाद उनको जो प्रॉफिट होगा वो ट्वेंटी टू थर्टी परसेंटेज होगा। तो अब ये twenty to thirty percentage profit कमाने के लिए उनको अपना पहले हंड्रेड परसेंट कैपिटल तो डालना पड़ेगा जिसके ऊपर वो उतना प्रॉफिट कमाएंगे। तो ये पैसा वो कहाँ से लेकर आएंगे? यहाँ पर वो एक डील करेंगे किसी थर्ड पर्सन के साथ। मैन्युफैक्चरर एक ऐसे थर्ड पर्सन के पास जाएगा जिसके पास बहुत सारा पैसा है, वो उसको जाकर अपना अमेजॉन का इनवॉइस दिखाएगा कि देख भैया अमेजॉन ने मेरे को ये इतना बड़ा ऑर्डर दिया है और मेरे को इतना पैसा मिलने वाला है तीन महीने बाद, लेकिन ये कमाने के लिए मुझे अभी पैसों की ज़रूरत है, वो तू अभी दे दे और जब मुझे अमेजॉन पैसे दे देगा वो मैं तुझे वापस लौटा दूंगा इंटरेस्ट के साथ, जो भी मुझे प्रॉफिट मिल रहा होगा उस प्रॉफिट में से थोड़ा हिस्सा तेरा। तो ये होता है बेसिकली invoice discounting. अगर मैं इस चीज़ को और सिंपल वे में समझाऊं तो चलिए मान लीजिए अमेजॉन ने हज़ार रुपये का ऑर्डर दिया मैन्युफैक्चरर को। अब मैन्युफैक्चरर के पास हज़ार रुपये नहीं है तो वो जाएगा किसी थर्ड पर्सन के पास, उसको बोलेगा कि भैया तू अभी मुझे नौ सौ रुपये दे दे और जब भी मेरा प्रोडक्ट बन जाएगा मैं अमेजॉन को डिलीवर कर दूंगा, उसके बाद जो अमेजॉन की तरफ से हज़ार रुपये की पेमेंट आएगी वो सीधा तुझे मिल जाएगी। मतलब जो थर्ड पर्सन ने अपने नाइन हंड्रेड रुपीज़ इन्वेस्ट किए थे उसको तो उसके हज़ार रुपये वापस मिल गए, यानी उसने सौ रुपये इंटरेस्ट कमा लिया, उसका भी काम बन गया और साथ ही मैन्युफैक्चरर का भी काम बन गया। मैन्युफैक्चरर को भी नौ सौ रुपये मिल गए जिससे वो अपना ऑर्डर कंप्लीट कर पाया। अगर वो नहीं मिले होते तो वो भी अपना ऑर्डर कंप्लीट नहीं कर पाता।
तो बस उसने अपना प्रॉफिट में से थोड़ा सा हिस्सा उस थर्ड पर्सन को दे दिया कि भाई मेरे सौ रुपये तू ले जा, बस मेरे को अभी पैसे दे दे। तो इसी तरीके से वर्क करता है invoice discounting का प्रोसेस। और आज के टाइम पर ऐसे ही invoice discounting डील्स में इन्वेस्ट करने की अपॉर्चुनिटी हम जैसे रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए भी अवेलेबल हो चुकी है। एंड इनमें इन्वेस्ट कैसे करते हैं ये जानने से पहले चलिए समझते हैं कि आखिर invoice discounting के क्या क्या एडवांटेजेस हैं और इन एडवांटेजेस के साथ कौन से ऐसे बड़े रिस्क इन्वॉल्व हैं जिनके बारे में आपको जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। सो, पहला एडवांटेज है it is a short term investment, यानी यहाँ पर लंबे समय के लिए आपका पैसा लॉक इन नहीं रहने वाला। Majorly forty five days, sixty days, ninety days का ही टेन्योर होता है invoice discounting डील्स में। तो अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए अच्छे इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस ढूंढना चाहते हो तो उस केस में invoice discounting बेस्ट रहेगा आपके लिए। दूसरा एडवांटेज है हाई रिटर्न्स। यहाँ पर आप टेन परसेंटेज से लेकर सिक्सटीन परसेंटेज तक के फिक्स्ड एनुअल रिटर्न्स एक्सपेक्ट कर सकते हो। एंड तीसरा एडवांटेज है लो टिकट साइज। यहाँ पर आप मिनिमम फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ से भी अपना इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हो। एंड अब चलिए सारे रिस्क के बारे में डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर पहला रिस्क जो इन्वॉल्व हो जाता है वो है डिस्प्यूट रिस्क, यानी वेंडर और कस्टमर दोनों के बीच में अगर कुछ डिस्प्यूट हो जाता है और वो डील कैंसिल हो जाती है तो उस केस में हो सकता है कि फाइनेंशियर अपना पैसा रिकवर ना कर पाए। दूसरा मेजर रिस्क है फ्रॉड्यूलेंट इनवॉइसेस, यानी जो डील दिखाकर आपसे पैसा लिया गया है हो सकता है कि वो डील एक्चुअली में एग्जिस्ट ही ना करती हो, ना ही वो कस्टमर एग्जिस्ट करता हो ना ही वो वेंडर। एक फेक इनवॉइस जनरेट करके आपसे पैसा ठग लिया गया हो, इसकी भी पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है। तो ऐसे केस में सेफ्टी चेक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है इन्वेस्ट करने से पहले। और ये जो तीनों ऐप्स के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, ये तीनों ही ऐप्स अपने प्लेटफॉर्म पर कोई भी डील लिस्ट करने से पहले वेंडर और कस्टमर का खुद से वेरिफिकेशन करती है, सारे सेफ्टी चेक्स खुद से करती है, उसके बाद ही कोई भी डील अपने प्लेटफॉर्म पर लिस्ट करती है। एंड तीसरा जो मेजर रिस्क यहाँ पर इन्वॉल्व हो जाता है वो है डिफॉल्ट रिस्क। मान लीजिए आपने जिस डील में इन्वेस्ट किया था उसका टेन्योर फोर्टी फाइव डेज का था। अब फोर्टी फाइव डेज के बाद जो कस्टमर है वो पेमेंट करने से मना कर देता है, उसने अपना ऑर्डर तो कंप्लीट करवा लिया बट पेमेंट नहीं किया, तो ऐसे केस में भी आपका पैसा फंस सकता है। तो ऐसी ही कंपनीज के डील्स में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए जो रेप्यूटेड हो, जिनका बिजनेस काफ़ी अच्छा हो, जिनका स्केल काफ़ी बड़ा हो और जो ट्रस्टवर्दी हो। tradecred, altgraaf और tap invest, इन तीनों का ही एक पूरा रिस्क मिटिगेशन प्रोसेस होता है जहां पर वो काफ़ी सारे सेफ्टी चेक्स करने के बाद अच्छी कंपनीज के ही डील्स लेकर आते हैं अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर। अब तक इन तीनों प्लेटफॉर्म्स का जीरो डिफॉल्ट रेट रहा है, यानी कोई भी डील डिफॉल्ट नहीं हुई है। सारे इन्वेस्टर्स को अपना प्रॉमिस किया गया पूरा इंटरेस्ट और प्रिंसिपल वापस मिला है सारी डील्स पर। और इसका मतलब ये नहीं कि फ्यूचर में भी कभी डिफॉल्ट नहीं होगा, डिफॉल्ट की पॉसिबिलिटी ज़रूर है, ये आपको पता होना चाहिए। और इसीलिए किसी भी डील में इन्वेस्ट करने से पहले आपको खुद की तरफ से भी रिसर्च ज़रूर करना चाहिए। कंपनी का पास्ट रिकॉर्ड देखो, उन्होंने अपने पेमेंट्स टाइम पर किए हैं या नहीं, कितने पेमेंट्स डिले हुए हैं, ये सारा डेटा भी आप इन ऐप्स पर देख सकते हो। तो ये सारी चीज़ें स्टडी करो, कंपनी के फाइनेंशियल स्टडी करो, कंपनी की क्रेडिबिलिटी के बारे में भी जान सकते हो इन्वेस्ट करने से पहले। तो ये सारी चीज़ें अगर आप खुद की तरफ से रिसर्च करने के बाद इन्वेस्ट करोगे तो आपको डर नहीं रहेगा डिफॉल्ट रिस्क का भी। एंड इन तीनों प्लेटफॉर्म्स के ऊपर मेजोरिटी डील्स कोलेटरल बैक्ड होती है, which means कि जितना भी अमाउंट रेस किया जा रहा है उसके इक्वल अमाउंट या फिर थोड़े ज़्यादा अमाउंट के एसेट्स बैकएंड में गिरवी रखे जाते हैं। तो फ्यूचर में सपोज अगर डिफॉल्ट हो भी गया तो जो भी एसेट्स गिरवी रखे गए थे उनको बेचा जाएगा और जो भी पैसा वो एसेट्स बेच के रिकवर होगा वो इन्वेस्टर्स को रीपे किया जाएगा। सो, हमने एडवांटेजेस एंड रिस्क तो डिस्कस कर लिए। अब चलिए जानते हैं कि invoice discounting डील्स में आप कैसे इन्वेस्ट कर सकते हो। इसके लिए मैं आपको सारी ऐप्स का शॉर्ट वॉक थ्रू दिखाता हूँ। So first let's see AltGraaf. यहाँ पर आप invoice discounting के साथ साथ कॉर्पोरेट Bonds में भी इन्वेस्ट कर सकते हो। अगर आपको अब तक corporate bonds and government bonds में इन्वेस्ट करना नहीं आता तो मेरा ये वाला वीडियो जाकर जरूर चेकआउट करना, जहाँ पर मैंने काफ़ी डिटेल में एक्सप्लेन किया था और कैसे आप इन्वेस्ट कर सकते हो। उसकी डिफरेंट डिफरेंट ऐप्स भी मैंने उस वीडियो में डिस्कस करी है, सो जाके चेकआउट कर सकते हो। आई बटन पर आपको वीडियो लिंक मिल जाएगा। सो यहाँ पर फिलहाल दो invoice discounting डील्स एक्टिव दिख रही है, शेरीजे इंडिया और कैप्टन फ्रेश। इन प्लेटफॉर्म्स पर हर हफ्ते आपको डिफरेंट डील्स देखने मिलेगी, क्योंकि टेन्योर छोटा होता है तो काफ़ी जल्दी डील्स मैच्योर होती जाती है और डिफरेंट डील्स आते रहती है प्लेटफॉर्म्स के ऊपर। तो फिलहाल दो डील्स एक्टिव है और आप जो इंटरेस्ट रेट देख पा रहे हो ये एनुअल इंटरेस्ट रेट है। इसमें आपको annually thirteen percentage I R R के हिसाब से इंटरेस्ट मिलेगा। ये एब्सोल्यूट रिटर्न्स का परसेंटेज नहीं है। उसके साथ आप दोनों डील्स का टेन्योर देख सकते हो, मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट कितना है वो यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, कितना अमाउंट टोटल ये कंपनीज रेज कर रही है, जैसे कि शरीजे India one point three six crore raise कर रही है और Captain Fresh one point twelve crore raise कर रही है। कितना अमाउंट फिल हो चुका है, कितना अमाउंट बाकी है, ये भी यहाँ डिस्प्ले हो रहा है। सारे प्लेटफॉर्म्स पर इसी तरीके से सारी चीज़ें डिस्प्ले होती है। अब अगर आपको जानना है शरीजे इंडिया के बारे में और डिटेल्स अगर आपको देखनी है, just click on the deal और नीचे जाकर आप इसके बारे में और डिटेल्स चेकआउट कर सकते हो। अब ये डील फिलहाल कोलेटरल बैक्ड नहीं है। altgraaf के ऊपर जो जो डील्स कोलेटरल बैक्ड होती है वहाँ पर लिखा रहता है। जैसे अगर इनकी पास्ट डील्स में जाकर हम देखेंगे, रिसेंटली क्लोज में see this power to S M E का जो डील है यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हो। Bank guarantee backed invoice discounting hundred percentage secured, यानी जितनी भी कोलेटरल बैक्ड डील्स होगी वहाँ पर ये चीज़ ऑलरेडी मेंशन होगी। तो अगर ऐसी डील्स में इन्वेस्ट करोगे तो वो आपके लिए सेफ रहेगा। इन कंपनी के बारे में बाकी डिटेल इन्फॉर्मेशन भी आपको यहाँ देखने मिल जाएगी। जैसे ही आप स्वाइप डाउन करोगे आपको डिटेल में हर एक चीज़ पता चल जाएगी जो आप स्टडी कर सकते हो, फिर डिसीजन ले सकते हो आपको इन्वेस्ट करना है या नहीं। इन तीनों प्लेटफॉर्म्स पर आप invoice discounting के साथ साथ वेंचर डेट डील्स में भी इन्वेस्ट कर सकते हो, यानी जो शॉर्ट टर्म लोन्स रेज करती है कंपनीज उनमें भी आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो। उसके साथ altgraaf के ऊपर आप कॉर्पोरेट Bonds में भी इन्वेस्ट कर सकते हो, ट्रेजरी बिल्स में भी इन्वेस्ट कर सकते हो and asset backed leasing deals इनमें भी इन्वेस्ट कर सकते हो। तो काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। यहाँ पर आप सारी कंपनीज का पास्ट रीपेमेंट डेटा भी चेकआउट कर सकते हो। जैसे कि अगर हमको किसी invoice discounting डील में इन्वेस्ट करना है, फिल्टर में जाकर हम सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ मैच्योर सिलेक्ट कर लेंगे, जो जो डील्स मैच्योर हो चुकी है और टाइम पे रीपेमेंट हुआ है। सो यहाँ आप चेकआउट कर सकते हो कि जितनी भी डील्स ने टाइम पे रीपेमेंट किया है उन सभी की डिटेल्स यहाँ देखने मिल जाएगी और आप चेकआउट कर सकते हो कि आप जिस कंपनी में इन्वेस्ट करने वाले हो उसका पास्ट रिकॉर्ड कैसा रहा है। डैशबोर्ड पर आप अपना पूरा पोर्टफोलियो अच्छे से ट्रैक कर सकते हो। जैसे कि फिलहाल जो मेरा एक्टिव इन्वेस्टमेंट अमाउंट है वो वन लाख रुपीज़ है और जो डील मैंने परचेज करी है वो कोको ब्लू की है, ये भी invoice discounting डील है। इसमें कितने दिन बाकी है, कौन सी कौन सी डील्स एक्टिव है, कौन सी कंप्लीट हो चुकी है, ये सारा डेटा आप यहाँ पर अच्छे से ट्रैक कर सकते हो।
अल्ट सेफ ये एक वॉलेट है, अगर आपको वॉलेट के थ्रू ट्रांजैक्शंस करने हैं तो वो भी आप कर सकते हो। एंड अगर आपको अपने रीपेमेंट्स डायरेक्टली बैंक अकाउंट में चाहिए, इसके वॉलेट में नहीं चाहिए, तो वो ऑप्शंस भी आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। जिसको मल्टीपल ट्रांजैक्शंस नहीं करने हैं, बैंक अकाउंट में बार बार पैसा डालो और विड्रॉ करो, डालो विड्रॉ करो, उस केस में आप अल्ट सेफ का वॉलेट भी यूज़ कर सकते हो। एंड altgraaf के ऊपर रेफर एंड अर्न प्रोग्राम भी है, जहाँ पर अगर आप मेरे लिंक के थ्रू ज्वाइन करते हो एंड सिक्सटी डेज के अंदर नाइन्टी फाइव थाउजेंड से ज़्यादा रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपको भी फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ के एक्स्ट्रा रिवॉर्ड्स मिलेंगे। एंड अगर आप लिंक यूज़ नहीं करोगे तो उस केस में आपको ये रिवॉर्ड्स नहीं मिलने वाले। सो आप जब भी इन्वेस्ट करने का सोच रहे हो उसके सिक्सटी डेज के अंदर ही अपना अकाउंट क्रिएट करना और मेरा रेफरल लिंक यूज़ करना मत भूलना, otherwise you will lose this extra fifteen hundred rupees reward. अब देखते हैं tradecred. यहाँ पर डिस्कवर में जाओगे तो आपको सारी एक्टिव डील्स देखने मिल जाएगी। यहाँ पर भी आप I R R, उसका टेन्योर और मिनिमम अमाउंट देख सकते हो हर एक डील का। और इस प्लेटफॉर्म पर भी आपको invoice discounting के साथ साथ वेंचर डेट डील्स भी देखने मिल जाएगी। और tradecred के ऊपर अगर आपने कोई भी डील परचेज करी है, वो आपको लिक्विडेट करनी है, तो आप सेवन डेज बाद उसको आसानी से लिक्विडेट कर सकते हो। अब यहाँ पर दो टाइप की डील्स होती है, ऑटो रिन्यू वाली और नॉन रिन्यूएबल। तो फिलहाल जो माई फिटनेस वाली डील आपको यहाँ पर दिख रही है ये नॉन रिन्यूएबल है। जो ऑटो रिन्यू डील्स होती है वहाँ पर ए आर लिखा रहता है, जैसे कि मैं दिखाता हूँ आपको। ओके, तो यहाँ पर आप ये डील देख सकते हो, यहाँ लिखा हुआ है auto renew and zero cost liquidity, यानी इसको आप कभी भी अगर लिक्विडेट करोगे तो आपको अपना I R R same ही मिलेगा, कुछ भी परसेंटेज बीच में कट नहीं होगा। बट जो भी डील जीरो कॉस्ट लिक्विडिटी वाली नहीं है, अगर आप उनको प्रीमेच्योरली लिक्विडेट करते हो तो वहाँ पर आपका थोड़ा बहुत परसेंटेज ज़रूर कटेगा बीच में। इसलिए मैं पर्सनली सारी ए आर और जेड सी वाली डील्स ही कंसिडर करता हूँ। मैं आपको अपना पोर्टफोलियो दिखाता हूँ, you can see here. So फिलहाल मेरी यहाँ पर तीन ऑनगोइंग डील्स चल रही है, तीनों ही जेड सी वाली है। और जो ये दोनों डील्स आप देख रहे हो ये वेंचर डेट डील्स है, यानी लोन वाली डील्स है, ये invoice discounting वाली डील है। अब किसी भी डील में इन्वेस्ट करने से पहले अगर आपको सारी डिटेल्स चेकआउट करनी है वो आप यहाँ पर भी चेकआउट कर सकते हो। डिस्कवर में जाके अगर आपको सपोज मुझे लॉग नाइन की डील में इन्वेस्ट करना है तो आप समरी में उसका मैच्योरिटी डेट चेकआउट कर सकते हो, आपको मैच्योरिटी के टाइम पे अमाउंट कितना मिलेगा वो दिख जाएगा। डील रिपोर्ट में जाकर आप कंपनी का सारा पास्ट डेटा स्टडी कर सकते हो, कंपनी की पास्ट रीपेमेंट हिस्ट्री आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर log nine company is new on tradecred platform, तो यहाँ पर ज़्यादा हिस्ट्री अवेलेबल नहीं है। तो वैसे ही आप जाकर दूसरी डील चेकआउट कर सकते हो। यह है बिजोंगो की डील, इसकी डील रिपोर्ट अगर हम चेक करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हो कि इस कंपनी ने टोटल अब तक thirty eight thousand two hundred and fifty seven repayments time पर किए हैं, जिसमें से ninety nine point six six percentage before या फिर ड्यू डेट से पहले थे, और जो पेमेंट्स डिले हुए वो सिर्फ zero point thirty four percentage थे। तो आप ऐसी डील्स को ट्रस्ट कर सकते हो और इनमें इन्वेस्ट कर सकते हो। फर्दर अपने हिसाब से रिसर्च करना, ये मैं बस आपको एग्जांपल दे रहा हूँ। यहाँ पर आपको और भी डिटेल्स देखने मिल जाएगी। tradecred का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप मेरा रेफरल लिंक यूज़ करके इन्वेस्ट करते हो तो आपको अपनी फर्स्ट छः डील्स के ऊपर वन परसेंटेज ज़्यादा इंटरेस्ट रेट मिलेगा। सो रेफरल लिंक यूज़ करना मत भूलना, otherwise you will lose this extra interest rate. Now let's see tap invest. यहाँ पर भी आप invoice discounting के साथ एसेट लीजिंग डील्स, Bonds में भी इन्वेस्ट कर सकते हो, आप खुद से चेकआउट कर सकते हो। फिलहाल बात करें अगर invoice discounting की, तो जो जो एक्टिव डील्स है वो हमें यहाँ दिख रही है और सभी का मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट, टेन्योर और जितनी यील्ड हमें मिलेगी, जैसे बाकी वेबसाइट्स पर दिख रहा था यहाँ पर भी हमें देखने मिल रहा है। और इन्वेस्ट करने से पहले यहाँ पर भी आप फर्दर रिसर्च कर सकते हो कंपनी के बारे में। जैसे कि सपोज आपको ये विंग्स वाली डील में इन्वेस्ट करना है तो यहाँ पर जाओ और इधर आपको बेसिक समरी देखने मिल जाएगी, टेन्योर, इंटरेस्ट रेट, वो सारी चीज़ें। अगर आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए स्वाइप डाउन करो, यहाँ पर आपको सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स पता चल जाएगी। आपको कंपनी के बारे में जो जो भी चीज़ें जाननी है, फंडामेंटल्स के बारे में जानना है, और भी नीचे डिटेल्स हैं। अगर आपको फाइनेंशियल्स के बारे में जानना है तो आप खुद से रिसर्च कर सकते हो और डिसीजन बना सकते हो कि आपको कौन सी डील में इन्वेस्ट करना है। एंड tap invest का भी रेफरल प्रोग्राम है, जहां पर अगर आप किसी रेफरल लिंक के थ्रू ज्वाइन करते हो एंड इन्वेस्ट करते हो तो आपको five hundred rupees extra rewards मिलेंगे। सो मेरा रेफरल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज़रूर यूज़ करना, otherwise you will lose this extra reward. So तीनों प्लेटफॉर्म्स ऑलमोस्ट सिमिलर तरीके से ही वर्क करते हैं, बस यहाँ पर आपको हर प्लेटफॉर्म के ऊपर डिफरेंट डील्स देखने मिलेगी। जैसे Bonds के केस में आपको हर प्लेटफॉर्म पे डिफरेंट Bonds देखने मिलते हैं, वही चीज़ invoice discounting में भी होती है। बस एक जो मेजर डिफरेंशिएटर यहाँ पर है कि tradecred के ऊपर आप हर एक डिफरेंट कैटेगरी के लिए डिफरेंट अकाउंट क्रिएट कर सकते हो, जैसे कि individual, N R I, H U F, L L P, company, हर एक के लिए आप डिफरेंट अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। बट ये चीज़ altgraaf एंड tap invest में पॉसिबल नहीं है, वहाँ पर आपको एज एन इंडिविजुअल ही इन्वेस्ट करना पड़ेगा। Now let's discuss about taxation. तो invoice discounting के थ्रू आपने जितना भी पैसा अर्न किया है उसको एज एन इंटरेस्ट ट्रीट नहीं किया जाता, उसको एज एन इनकम ट्रीट किया जाता है। यानी आपका जो भी इनकम टैक्स स्लैब होगा उस स्लैब के अकॉर्डिंग ही आपको टैक्स देना पड़ेगा, जो भी पैसा आप invoice discounting के थ्रू अर्न करोगे उसके ऊपर। invoice discounting डील्स में मैच्योरिटी के दौरान कोई भी टी डी एस डिडक्ट नहीं किया जाता, लेकिन अगर आप वेंचर डेट डील्स में इन्वेस्ट करते हो तो वेंचर डेट के केस में टी डी एस ज़रूर डिडक्ट होता है और वहाँ पर टैक्सेशन भी डिफरेंट हो जाता है। तो ये टैक्सेशन के बारे में जो हमने बात करी इनकम टैक्स स्लैब के हिसाब से, वो सिर्फ invoice discounting के लिए है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में डिस्कस करते हैं, who should invest and who should completely avoid invoice discounting. पहले डिस्कस करते हैं who should invest. तो देखो, जो भी लोग ऐसे हैं जिनको अपना पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई करना है, जिन्होंने already stocks, mutual funds, bonds, F Ds हर जगह पैसा इन्वेस्ट कर दिया है, इसके बाद भी उनके पास सरप्लस अमाउंट है जो उन्हें कहीं हाई इंटरेस्ट रेट पे इन्वेस्ट करना है शॉर्ट टर्म के लिए, उस केस में आप invoice discounting को ज़रूर कंसिडर कर सकते हो। और इसमें कितना परसेंटेज ऑफ कैपिटल आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, तो टेन टू फिफ्टीन परसेंटेज से ज़्यादा नहीं, क्योंकि रिस्क भी यहाँ पर ज़्यादा ही इन्वॉल्व है। तो जो भी पैसे के ऊपर आप एकदम अग्रेसिव रिस्क ले सकते हो, जो अगर चला भी गया तो आपको ज़्यादा दुख नहीं होगा, तो वैसे केस में आप इसको कंसिडर कर सकते हो। और वैसे तो जाएगा नहीं, आपको इन्वेस्ट करने से पहले जैसे कि मैंने बताया खुद से भी रिसर्च ज़रूर करना है, फिर ही इन्वेस्ट करना। अगर ब्लाइंडली करोगे तो उस केस में पॉसिबिलिटी ज़रूर है कि वो पैसा चला भी जाए। सो, अपना ten to fifteen percentage capital allocate करोगे, that's fine, उससे ज़्यादा मत ले जाना। And this is my personal opinion, ये कोई भी श्योर शॉर्ट रिकमेंडेशन नहीं है। हो सकता है आपका ओपिनियन कुछ डिफरेंट हो। आप क्या सोचते हो invoice discounting के बारे में, मुझे कमेंट में ज़रूर बताना।
अब बात करते हैं who should completely avoid invoice discounting. तो देखो, अगर आपको अपने इन्वेस्टमेंट पर बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना, आपको कंप्लीट सेफ्टी चाहिए कैपिटल की, तो उस केस में आपको invoice discounting अवॉइड करना चाहिए। अगर आप एफ डी भी चूज़ करोगे आपको वहाँ पर फाइव लाख तक का डी आई जी सी का इंश्योरेंस मिल जाता है, जो यहाँ पर आपको देखने नहीं मिलेगा। तो ऐसे केस में आपके लिए एफ डी ही बेटर ऑप्शन रहेगा। और अगर हाई इंटरेस्ट रेट वाली एफ डीज़ में भी इन्वेस्ट करना चाहते हो तो मेरा बॉन्ड इन्वेस्टिंग वाला वीडियो जाकर ज़रूर चेकआउट करना, वहाँ पर हमने हाई इंटरेस्ट रेट वाली एफ डीज़ में कैसे इन्वेस्ट करते हैं वो भी डिस्कस किया था। सो, मैंने ऑलमोस्ट सारी चीज़ें कवर करने की कोशिश करी है। अगर कोई भी पॉइंट रह गया हो या मिस हो गया हो मुझसे तो कमेंट में ज़रूर लिखना, जिससे बाकी व्यूअर्स की भी मदद हो पाए। और इन्वेस्ट करने से पहले मेरा रेफरल लिंक यूज़ करना मत भूलना, otherwise you will lose on all the extra rewards. अगर इस वीडियो से थोड़ा सा भी कुछ नया सीखने मिला हो तो प्लीज़ अभी वीडियो पर लाइक ड्रॉप कर दो। आपके हर एक लाइक कमेंट शेयर से मेरे चैनल को काफ़ी ज़्यादा पुश मिलता है, नई ऑडियंस को मेरे वीडियोज़ रिकमेंड होते हैं, तो प्लीज़ कर दिया करो। एंड अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर देना ताकि उनके भी invoice discounting के रिलेटेड नॉलेज ग्रो हो पाए। जितनी भी अच्छी इन्वेस्टिंग ऐप्स है जहाँ पर मैं जब भी अपना पैसा इन्वेस्ट करता हूँ, मैं सारी अपडेट शेयर करता हूँ अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर, जाकर आप ज्वाइन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। एंड अगर मुझसे पर्सनली कनेक्ट करना चाहो तो इंस्टाग्राम पर भी आकर मुझे फॉलो कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक take care and bye bye.